Hello student, welcome to our channel study with GIRI Sisters. तो आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास टेन का chapter number one physical science का, हमारे पर्यावरण के प्रति अभिरुचियाँ। हाँ, ये इसको मैंने हिंदी में ही आप लोगों को समझाने की कोशिश की है। मैं हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम के बच्चों के लिए आ, उनकी कोई असुविधा ना हो तो मैं कोशिश करूँगी कि अपने हिसाब से दोनों लैंग्वेजेस में आप लोगों को अच्छे से समझा सकूँ। फिर भी कुछ प्रॉब्लम होता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं इस टॉपिक से रिलेटेड, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे पर्यावरण के प्रति अभिरुचियाँ के जो टॉपिक हैं वहाँ से स्टार्ट करते हैं। और प्लीज़ इसको सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा ताकि और भी बच्चे हैं जिनको अभी तक नहीं पता है कि हम इस चैनल के ज़रिए और भी सब्जेक्ट को स्टार्ट करते हुए आगे बढ़ रहे हैं, तो उनको शेयर करिए ताकि उनको भी लाभ मिल सके। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला है क्या कि पर्यावरण। पर्यावरण किसको कहते हैं? हम क्या जानते हैं कि पर्यावरण शब्द जो मिला बना हुआ है वो दो शब्दों से मिलकर बना है, यानी कि परि प्लस आवरण, जिसका अर्थ होता है हमारे चारों तरफ का आवरण, यानी कि घेरा हुआ स्थान, ठीक है। इसमें हम कुछ भी हो सकता है, मानव का विकास भी हो सकता है, भौतिक भौतिक बहुत सी वस्तुएँ हो सकती हैं, या वही यही सब पर्यावरण है। जैसे वायु, जल, सूर्य, पहाड़, वन, जैसा कि हमारे बुक में लिखा हुआ है, आप लोगों को स्क्रीन पे दिख रहा होगा। तो मैं स्क्रीन के जरिए ही आप लोगों को कोशिश करूँगी हर टॉपिक को समझाने के लिए। तो जिस तरह से जितने भी समाज, समुदाय, संस्था, प्रथा, लोक, लोक, लोकाचार, नैतिकता, धर्म, ये सब क्या है? ये सब हमारे आसपास का जो भी है वो पर्यावरण ही है। पर्यावरण ही है, यानी कि जो घेरा हुआ स्थान है, जो पृथ्वी के चारों ओर है, वो सब है पर्यावरण, जहाँ हम निवास करते हैं, जहाँ हम लोग रहते हैं। तो पर्यावरण शब्द की उत्पत्ति फ्रेंच भाषा से हुई है, जिसका तात्पर्य है क्या है, जिसका मीनिंग होता है घेरना, ठीक है। पर्यावरण का यानी कि हम आ, कैसे कह सकते हैं कि पर्यावरण किसको कहते हैं, तो इसको हम लोग ऐसे लैंग्वेजेस में लिख सकते हैं कि ऐसे लिख सकते हैं कि environment means anything that surrounds us, जो हमारे चारों तरफ से कुछ भी घिरा हुआ हो उसको पर्यावरण कह सकते हैं। उसका मीनिंग यही होता है। It can be living biotic भी हो सकता है एंड नॉन लिविंग अबायोटिक भी हो सकता है। In the environment there are different interactions between animals, plants, soil, water and other living and non living things. कुछ भी हो सकता है जिनका हमारे एनिमल्स और वाटर, सॉइल, जो भी आप कहिए, जो लिविंग्स और नॉन लिविंग्स के साथ हमारा इंट्रैक्शंस हो। इम्पॉर्टेंट ऑफ इन्वायरमेंट क्या हो सकता है, हमारे इन्वायरमेंट का क्या महत्व है? Environment provides us natural resources. Environment हमें नेचुरल रिसोर्सेज देते हैं, जैसे मिनरल्स देते हैं, फ्यूल्स देते हैं, वेजिटेशंस देते हैं, सनलाइट, एनिमल्स, फॉरेस्ट। तो ये सब हमारे डेली लाइफ के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, which are important of our daily life. Environment meets our energy needs in the form of renewable और non renewable resources, which is the backbone of our in economical activities. नवीनीकरण और अनवीनीकरण दोनों तरह के आर्थिक स्थितियों से हमें जो बैकबोन होता है उसको हमें स्टेबल करने की एनर्जी देते हैं। एनवायरनमेंट से हमारा दिया हुआ है क्या कि पर्यावरण दिवस की शुरुआत संयुक्त राष्ट्र संस्था के आम सभा ने 1972 को की थी, जो प्रत्येक वर्ष को 6 जून को मनाया जाता है। पर ये एक्चुअल एक्चुअल मैंने सर्च किया तो मुझे 5 जून मिला। देखिए रियल है, 5 जून ही है, तो 5 जून को पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, इसका क्या उद्देश्य है? इसका उद्देश्य यही है कि लाएँ हम जितने भी फॉरेस्ट है, वेजिटेशंस है, उन सब का नुकसान ना पहुंचाएँ, ताकि इससे क्या हो, हमारा जो इकोसिस्टम हो, हमारा जो परितंत्र परितंत्र है इकोसिस्टम, उसमें कुछ गड़बड़ी ना हो। इकोसिस्टम में एक बार गड़बड़ होने से बहुत सारे चीज़ों का, यानी कि जो भी हम सर्वाइव कर रहे हैं, हम सर्वाइव करने में हमें बहुत तकलीफ होगा। जैसे कि अभी हम पैंडेमिक में, हमारा जो पैंडेमिक जो चल रहा है उससे हम सर्वाइव नहीं कर पा रहे हैं, तो जो सर्वाइव कर पा रहे हैं, नहीं तो इतने वैक्सीनेशन वगैरह नहीं चलते, तो सर्वाइव करना बहुत ज़रूरी है। तो इकोसिस्टम में कुछ गड़बड़ी होने से, कुछ भी ऐसा डिस्टर्बेंस होने से क्या होगा कि हमारे पर्यावरण का नुकसान होगा। तो हम इकोसिस्टम को बरकरार रखते हुए इसलिए इस दिवस को मनाया जाता है ताकि लोगों के अंदर ये जागरूकता बनी रहे, हम सबके अंदर ये जागरूकता बनी रहे। ठीक है, भौतिक विज्ञान के रूप में हम पर्यावरण को किस प्रकार समझ सकते हैं? तो हम इस तरह से समझते हैं क्या कि इन्वायरमेंट वह साइंस है जिसके अंतर्गत भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान तीनों ही सम्मिलित हैं। ये तीनों ही साइंस इसमें कंप्लीट मिला हुआ है। तो किसी स्थान का पर्यावरण वहाँ का क्या दिखाता है, जैसे अब मान लीजिए कि मैं यहाँ पर हूँ तो मैं यहाँ पर का इन्वायरमेंट के बारे में पहले सर्च करूँगी कि यहाँ पर कैसा टेम्परेचर है, कैसा दबाव है, आसपास का कैसा वेजिटेशंस है, वहाँ पर कैसा नेचर है, ये सब के बारे में जानकर फिर यहाँ पर आसानी से हम लोग सर्वाइव कर सकते हैं, रह सकते हैं। तो भौतिक विज्ञान क्या है? भौतिक विज्ञान पर्यावरण के दबाव, वहाँ के आर्द्रता, तापक्रम आदि का नियंत्रण, वहाँ के इकोसिस्टम का समुचित समन्वय करता है और भौतिक अवयव ही पर्यावरण में परिवर्तन ला सकते हैं। अजैविक अवयव जो है पर्यावरण के अंग है, जैसे कि वायु, जल, सूर्य का प्रकाश, ये सब अजैविक अवयव हैं। इनका भौतिक विज्ञान के सिद्धांतों के द्वारा समझा जा सकता है। ठीक है, तो नेक्स्ट है हमारे पास टॉपिक क्या कि स्ट्रक्चर ऑफ एटमॉस्फेयर। हमारे एटमॉस्फेयर यानी वायुमंडल की रचना किस प्रकार से हुई। ठीक है, तो हम लोग क्या जानते हैं कि चूँकि पृथ्वी की जो चारों तो पृथ्वी के चारों ओर लगभग जो 400-500 किलोमीटर की ऊंचाई में जो हमें दिखता नहीं है, हमें जैसे आसमान क्या नीला दिखाई देता है, पर एक्चुअल में वो नीला है कि नहीं है, ये गैसों की वजह से हमें नीला दिखाई देता है, तो जिसे हम लोग वायुमंडल कहते हैं। यानी पृथ्वी के चारों ओर 400-500 किलोमीटर के ऊंचाई तक जो गैसों का ये आवरण है उसको हम लोग वायुमंडल कहते हैं।
पृथ्वी की आकर्षण शक्ति के कारण ही पृथ्वी क्या करती है? परिभ्रमण के साथ साथ वायुमंडल भी हमारा घुमा करता है। यानी पृथ्वी के गैसों में, गैसों का 97 परसेंट भाग 29 किलोमीटर की ऊंचाई में ही आ जाता है। लेकिन जो ऊपरी जो सीमाएँ हैं, अधिकतम 10,000 किलोमीटर तक बताई जा सकती है। तो कंपोजिशन ऑफ़ एटमॉस्फेयर क्या क्या हो सकते हैं? कंपोजिशन हो सकते हैं क्या? गैस, जलवाष्प, धूल धूलकण। इसके अतिरिक्त और भी जैसे हमारे आसपास कीटाणु और धुएँ भी हो सकते हैं। गैसों में क्या है? सबसे पहले जानेंगे कुछ भारी गैसें हैं, कुछ हल्की गैसें हैं। भारी गैसें कौन कौन सी हैं? जिससे हमारा एनवायरनमेंट बना है। तो भारी गैसें नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, आर्गन, कार्बन डाइऑक्साइड, ये सब भारी गैसों में मुख्यतः नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और आर्गन ही आ सकते हैं, ठीक है। वायुमंडल का 99 परसेंट भाग में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन ही है, जो दो गैसों से मिलकर बना है, ठीक है। और वायुमंडल के निचली सतहों में 78 परसेंट भाग में नाइट्रोजन और 21 परसेंट भाग में ऑक्सीजन पाया जाता है। ऑक्सीजन क्या, नाइट्रोजन के कारण क्या है, नाइट्रोजन हमारे वनस्पतियों के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होता है। वो इसलिए कि पौधे इनके नाइट्रोजन को लेकर जड़ों से मिनरल्स को, नाइट्रोजन गैस को लेकर क्या करते हैं कि वो मिनरल्स वगैरह लेकर अच्छा खाद बनाते हैं, मतलब अपना पोषण करते हैं और हमें अच्छा पोषण प्रदान करते हैं। यानी हम डिपेंडेंट हैं किस पर? नाइट्रोजन गैस से जो बने हुए जो खाद्य पदार्थ हैं पौधों के, उन पर डिपेंडेंट है। ऑक्सीजन का काम क्या? ऑक्सीजन हमारे सभी जीवधारियों के लिए श्वसन का काम करता है और जो पौधे हैं ऑक्सीजन को हमें देते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड जो हम जो गैस जो निष्कासित करते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। तो ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा जो कार्बन डाइऑक्साइड और जल के संयोग से क्या बनाते हैं वो लोग? कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं। इसी तरह से जो हल्की गैसें हैं, हल्की गैसें हैं वो हैं हीलियम, नियॉन, क्रिप्टॉन, जेनॉन। ये सब निष्क्रिय गैसें हैं, यानी ये किसी रासायनिक क्रिया में भाग नहीं लेती हैं। ये गैसें वायुमंडल में बहुत ऊंचाई में मिलती है और इनकी मात्रा केवल ना के बराबर है, ठीक है। एक और गैस भी है जो ओजोन है, जो हमारे वायुमंडल में पाई जाती है। ओजोन गैस अधिक ऊंचाई में स्थित ओजोन मंडल में पाई जाती है, ठीक है। इस ये गैस की खासियत यही है, यानी गैस ये बहुत महत्वपूर्ण है। ये गैस जो सूर्य के सूर्य की तरफ से जो पराबैंगनी किरणें यानी कि अल्ट्रावायलेट रेज जो आती है उसका अधिकांश भाग ये शोषित कर लेती है। और यदि यदि ऐसा ना होता, ओजोन मंडल नहीं होता, तो फिर क्या होता कि जो अल्ट्रावायलेट रेज हमारे डायरेक्ट हमारे पृथ्वी पर पड़ता और वनस्पतियाँ भी नहीं होती और हमारे खुद के खुद के ऊपर भी हमारा बहुत नुकसान होता। तो ओजोन ओजोन क्या है? ऑक्सीजन के एक अणु के, ऑक्सीजन के एक अणु में तीन परमाणु है, यानी इसका जो फॉर्मूला होता है वो ओ थ्री होता है। उसके बाद सेकेंड नंबर है वाटर वेपर। वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा बहुत ही कम होती है, तो गैसों में जलवाष्प की मात्रा में अधिक परिवर्तन होता रहता है, यानी कभी मात्रा बढ़ भी जाता है, कभी कम भी हो जाता है। यह मुख्य वायुमंडल के निचली सतह में पाई जाती है। जैसे इसी तरह से तो हमें जो गैसें जो हमारी होती है, जलवाष्प जो होती है, यानी कि वहाँ पर जलवाष्प के कारण ही बादल बनते हैं, कोहरा होता है, वर्षा, हिम वर्षा या ओलावृष्टि, ये सब क्रियाएँ होती रहती हैं। धूलकण है, धूलकण वायुमंडल में धूलकणों का भी काफ़ी महत्व है। ये प्रकाश को क्या करते हैं, फैलाने का काम करते हैं, उनमें सहायता करते हैं। इन्हीं कारण हमें आकाश का रंग काला ना दिखाई देकर क्या होता है, नीला दिखाई पड़ता है। जैसे धूलकण के कारण इंद्रधनुष तथा प्रातः और सायं काल में, यानी सुबह और शाम में जो आकाश की जो सुंदर सी जो रेड जो दिखाई देता है वो धूलकण के कारण ही होता है। और धूलकण का और ख़ास क्या यूजेज हो सकता है कि धूलकण के ऊपर ही कोहरा और कुहासा वगैरह जमता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास क्या कि layers of atmosphere. Layers of atmosphere में हम जानेंगे कि पृथ्वी की वायुमंडल की जो अनेक परतें हैं वो कौन-कौन सी हैं और आ, किस तरह से हमें इन इन्वायरमेंट, जिस तरह के इस डायग्राम में आप लोग को दिख रहा होगा, जब जो मैंने स्क्रीन प्रेजेंट किया है कि इसमें जो चार पांच जो लेयर दिखाई दे रहे हैं, ये है ट्रोपोस्फियर और उसके बाद है ये स्ट्रेटोस्फीयर, मेसोस्फीयर, थर्मोस्फीयर, एक्सेस एक्सोस्फीयर, ठीक है। और जो ट्रोपोस्फीयर है वो फर्स्ट लेयर है, the most important layer, और इसकी जो एवरेज हाइट होती है वो अबाउट थर्टीन किलोमीटर से जीरो टू टेन भी हो सकता है, थर्टीन भी हो सकता है, अबाउट लिखा हुआ है। और इसी एयर में हम लोग सभी सांस लेते हैं। और नेचुरल फेनोमेनन जैसा कि स्क्रीन पे दिख रहा है कि नेचुरल फेनोमेनन इसी स्फीयर में होता है, यानी इसी ट्रोपोस्फीयर में होता है। उसके बाद है स्ट्रेटोस्फीयर, उसके ऊपर जो ये जो लेयर दिख रहा है ये है ओजोन लेयर, ठीक है। उसके बाद है क्या, ये ओजोन लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद है stratosphere. Stratosphere just like just like troposphere और it extends up to, जिस तरह से दिखाई दे रहा है कि 11 टू 31 माइल्स लिखा हुआ है, यानी कि फिफ्टी या सिक्सटी किलोमीटर अबाउट होता है। और जिसमें इसमें बहुत सारे ऐसे फेनोमेनन होते हैं, वेदर फेनोमेनन, जैसे कि इसमें फ्लाइंग जेट, फ्लाइंग एरोप्लेन्स वगैरह या फिर हॉट बैलून्स भी, जैसे यहाँ दिखाई दे रहा है कि हॉट बैलून्स इस लेयर में भी उड़ते हैं और ये थोड़े ऊंचाई पे जाने पे इस लेयर में भी आ सकते हैं, पर इस लेयर में जस्ट टच होता है, ठीक है। उसके बाद है क्या मेसोस्फीयर, मेट्रो मेसोस्फीयर में मेट्रोस वगैरह जो उल्का पिंड आते हैं वो स्पेस की तरफ से, वो इसी लेयर में आके जल जाते हैं और इसकी जो ऊंचाई होती है वो thirty to eighty five miles होती है, ठीक है। यानी कि मेसोस्फीयर जो है उसका जस्ट इसकी हाइट हो सकती है एटी किलोमीटर्स तक भी। उसके बाद आता है थर्मोस्फीयर। थर्मोस्फीयर में इसकी height eighty six to three seventy two miles भी हो सकती है और जिस तरह से इसकी हाइट बढ़ते जाती है इसके टेम्परेचर में भी काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर भी बढ़ते जाते हैं। तो इसमें सैटेलाइट वगैरह आते हैं, सैटेलाइट, ठीक है। उसके बाद एक्सोस्फीयर, ये सबसे ऊपरी लेयर है और ये काफ़ी ज़्यादा मतलब इसमें exosphere the upper layer upper most layer of the atmosphere is known as exosphere. This layer is very thin air और इसमें बहुत ज़्यादा लाइट गैसेस जैसे कि हीलियम और hydrogen floats into the space from the air यहाँ पर और स्पेसशिप वगैरह भी यहीं पर ही इसी लेयर में आते हैं, ठीक है। तो इस तरह से करके ये डायग्राम के हिसाब से हमने समझा। नेक्स्ट हम अपने ट्रोपोस्फेयर को हम लोग हिंदी में अधोमंडल या क्षोभमंडल भी कहते हैं।
बुक के हिसाब
जैसे कि बुक में दिया हुआ है दस से किलोमीटर, तो दस से आठ लिखा हुआ है या फिर तेरह भी हो सकता है, आप कुछ भी अबाउट लिखा हुआ है यहाँ पर। वायुमंडल का सबसे निचला स्तर होने के कारण इसको अधोमंडल कहा जाता है। वो इसलिए कि वायुमंडल का अधिकांश भाग जैसे कि भारी गैसें और जलवाष्प धूलकण यहीं पाए जाते हैं और इसमें एक डिग्री की ऊंचाई तक जाने पर एक डिग्री टेम्परेचर में क्या होता है टेम्परेचर इस इस भाग में एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर एक डिग्री तापक्रम और 110 मीटर की ऊंचाई पर इतने भार में एक सेंटीमीटर के वायु भार में कमी हो जाती है। तो ऊंचाई के अनुसार तापक्रम और वायु भार में परिवर्तन होने के कारण ही इसको परिवर्तन मंडल या फिर क्षोभ मंडल या अधोमंडल कहा जाता है। इस भाग में वायु कभी शांत नहीं रहती है, यानी हमेशा एयर चलते रहता है, ब्लो होते रहता है। तो यहाँ पर रेडिएशन और कंडक्शन कन्वेक्शन द्वारा जो गर्म या ठंडा हवा चलते रहता है, तो इसमें नेचुरल फेनोमेनन भी होते रहते हैं, जैसे कि गर्मी, वर्षा, आंधी, तूफान, ये सब, इसीलिए इसको क्षोभ मंडल भी कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद आता है समताप मंडल। <clears throat> समताप मंडल ये क्या है, just about just above the troposphere. तो ये फिफ्टी किलोमीटर तक फैला हुआ है और जिससे हमारे बुक में दिया है। और इसमें क्या है, जाड़े के दिनों में भूमध्य रेखा में बीस किलोमीटर और ध्रुवों पर सात किलोमीटर तक हो सकती है इसकी ऊंचाई, ठीक है। और ऊंचाई के साथ साथ इसके तापक्रम में भी बढ़ता है। हवा का घनत्व तो क्या है, समुद्र तल की तुलना में एक हज़ार गुना कम भी हो जाता है। तो जेट प्लेन और मौसम से जानकारी लेने वाले जो बैलून्स होते हैं वो इसी लेयर में आते हैं, ठीक है। इसमें जलवाष्प और धूलकण बहुत कम पाए जाते हैं। तो इसमें क्या होता है कि यहाँ पर आंधी तूफान वगैरह भी कम आते हैं। इसी मंडल के निचले हिस्से में क्या है, ओजोन मंडल है, जैसा कि मैंने आपको स्क्रीन पे दिखाया था। उसके बाद है मेसोस्फीयर, मध्य मंडल। इसमें क्या है कि जस्ट ये उसके ऊपर है और ये 90 किलोमीटर तक भी फैला हो सकता है। इसमें क्या है, इसका सबसे ऊपरी भाग का तापक्रम माइनस नाइन्टी डिग्री तक हो सकता है। तो इसमें क्या है, जो मेट्रोस जो आते हैं, उल्का पिंड वगैरह आते हैं, वो यहीं पर जल के ख़त्म हो जाते हैं, ठीक है। और इसकी विशेषता यह है कि बहुत अधिक ऊंचाई पर सिर्फ उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव के ऊपर ही बनते हैं और इस इस परत की विशेष जानकारी प्राप्त करना वैज्ञानिकों के लिए थोड़ा कठिन हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर बैलून्स और जेट प्लेन्स इस लेयर तक पहुँच नहीं पाते हैं। तो कृत्रिम उपग्रह भी इस परत की चक्कर ही लगा सकते हैं, ठीक है। तो जिन्हें साउंडिंग रॉकेट्स कहा जाता है।
उसके बाद है थर्मोस्फेयर है। थर्मोस्फेयर के मध्य मंडल के सबसे ऊपर यानी 600 किलोमीटर तक जिसको तापमंडल कहा जाता है, और जैसे जैसे इस परत को बढ़ते जाता है तो इसके तापमान में भी तापमान में भी तेजी आने लगती है। इसके बाद ये धीरे धीरे बढ़ता है। तो सौर ऊर्जा सौर ऊर्जा इस परत को तापमान को प्रभावित करती है, जिसके कारण इसका जो ऊपरी भाग का टेम्परेचर 500 से 2000 डिग्री तक भी हो सकता है। यहाँ वायुमंडल काफ़ी क्या है, विरल है, ठीक है। इसमें क्या है, मुख्य रूप से हवा में यहाँ पर ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, हीलियम ही मौजूद रहते हैं। तो ध्रुवीय ज्योति इसी परत में देखी जाती है। उसके बाद एक्सोस्फेयर, ये सबसे ऊंचला भाग है सबसे, तो इसमें 600 किलोमीटर की ऊंचाई तक ये पाया जाता है। इस भाग में वायु बहुत ही मतलब एक थिन लेयर है, एयर बहुत, एयर का थिन लेयर है और इसमें जलवायु संबंधी कोई भी क्रिया नहीं होती है। तो इससे क्या है कि इस विषय में बहुत ही कम जानकारी प्राप्त होती है। उसके बाद हम लोग आते हैं कि रासायनिक संगठन से वायुमंडल को दो भागों में बांटा गया, एक है सममंडल, दूसरा है विषममंडल, यानी कि हेमोस्फीयर और दूसरा है क्या, हेट्रोस्फीयर। हेमोस्फीयर क्या है, वायुमंडल का ये सबसे निचला भाग है और इसकी ऊंचाई धरातल से 90 किलोमीटर तक हो सकती है। इस भाग में वायुमंडल के विभिन्न गैसों का अनुपात और रासायनिक संगठन में क्या है, एकरूपता मिलती है। इसी से इस मंडल को सममंडल कहा जाता है। यानी जो गैसें होती हैं वो सही अनुपात में एक दूसरे के साथ संगठित रहती हैं, यानी एक दूसरे के साथ मिली रहती हैं। इस मंडल की मुख्य मुख्य रूप से कौन सी गैसें हैं, ऑक्सीजन है और नाइट्रोजन है, ठीक है। तो इस गैस में, इस भाग में गैसों का जो पूर्ण रूप से मिश्रण होते रहता है, इसलिए इसको सममंडल कहा जाता है, यानी हेमोस्फीयर कहा जाता है। उसके बाद है हेट्रोस्फीयर। यह भाग जो वायुमंडल के 90 किलोमीटर से अबाउट दस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है। तो इसमें क्या है, वायुमंडल के विभिन्न गैसों के अनुपात में रासायनिक संगठन जो उनका जो जिस तरह से केमिकल बॉन्डिंग से जिस तरह से बंधे हुए रहते हैं वो क्या है, वो सही अनुपात में नहीं होता है, यानी कि परिवर्तन होते रहता है, इसीलिए इसको विषम मंडल कहा जाता है, यानी कि हेट्रोस्फीयर कहा जाता है, ठीक है। तो आज हम लोग यहीं तक इस चैप्टर को रहने देते हैं, यहीं तक यहीं। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट मिलेंगे variation of temperature with altitude, और उससे साथ जित की जितना भी टॉपिक है उसको कवर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तब तक आप किसको देखिए, आपको कुछ प्रॉब्लम होता है किसी तरह के टॉपिक में तो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में, ओके। शेयर ज़रूर करिए ताकि अभी जो बच्चे जो नहीं जानते हैं कि हम इस चैनल पे नए सब्जेक्ट को लेकर आ रहे हैं तो उनको भी जानकारी मिलती रहे। Thank you, keep watching, bye bye.